हेलो फ्रेंड तो देखिए आज हम आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छी एक रेसिपी विधि बताने वाले हैं। इसको रेसिपी नहीं कहेंगे, इसको कुछ और ही कहेंगे। तो फ्रेंड, आज हम आप लोगों के लिए लेके आए हैं चने दाल का बेसन बनाने की विधि। तो चने दाल का बेसन कैसे बनाते हैं तो शायद आपको पता हो, लेकिन हर किसी को नहीं पता होता है ना कि चने दाल से बेसन कैसे घर पर बनाया जाए। इसलिए घर पर कैसे बनाया जाए सबको नहीं पता होता है। तो हमने सोचा हम घर पर बना ही रहे हैं तो क्यों ना आप लोगों के साथ भी शेयर किया जाए। जो लोग इंटरेस्टेड होंगे वो ज़रूर वीडियो को वॉच करेंगे कि हाँ देखें कैसे बनता है चने दाल का बेसन। तो देखिए कितना बढ़िया हमने चने दाल का बेसन बनाया हुआ है। तो आइए हम आपको बताना स्टार्ट करते हैं कि चने दाल का बेसन कैसे बनता है। उससे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगी, अगर वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और प्यारा सा एक कमेंट करिएगा कि आप लोगों को चने दाल बेसन बनाना आता था कि पहले से नहीं आता था। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे हमने ले लिया है चना दाल, ये घर की चना दाल है इसलिए कहीं आपको काला काला दिख रहा होगा। अगर आपके घर में भी इस तरह से दाल है तो आप लोग बीन सकते हैं, अलग कर सकते हैं, लेकिन मैंने सोचा कि डायरेक्ट पीस लेते हैं, क्या अलग करना, सब उसी में मैश हो जाएगा, फिर हम छान लेंगे बेसन को। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे हमने एक किलो चना दाल ले लिया है। तो इसको हमने बहुत ही अच्छी तरीके से धूप में सुखा लिया था, क्योंकि चना दाल बेसन बनाने से पहले इसको धूप में सुखाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। जब अच्छे से ये सूखी रहेगी, बहुत ही अच्छी रहेगी चना दाल, तभी हमारा बेसन बढ़िया से बनकर तैयार होगा। तो फ्रेंड देखिए, अगर आप लोग नहीं जानते हैं तो मैं आज आप लोगों को बताऊंगी पूरे अच्छे तरीके से कि इसका बेसन हम कैसे बनाया जाए। और हमें देखिए अब हम किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। तो यहाँ पे हमने ले लिया है मिक्सर ग्राइंडर। तो मिक्सर ग्राइंडर में हम यहाँ पे चना डाल देंगे। तो हमें ज़्यादा दाल को नहीं डालना है, थोड़ा सा हम आधा ग्राइंडर भरेंगे, क्योंकि हम ज़्यादा भर देंगे तो हमारी दाल अच्छे से पीसेगी नहीं, फिर वो दरदरी दरदरी रहेगी तो चना दाल हमारा अच्छे से नहीं पीसेगा और बेसन भी अच्छे से नहीं बनेगा। फिर आप लोग कहेंगे कि मैंने अच्छे से आप लोगों को बताया नहीं है। तो देखिए हम मिक्सर जार में हम चना दाल डाल लिए हैं। तो करीब यहाँ पे मैंने डेढ़ गिलास के करीब डाला है, हम पूरा भर के नहीं डालेंगे। फिर इसको हम अच्छे से मिक्सर में चलाते हुए दो तीन बार अच्छे से चलाते हुए इसको हम फाइन बना लेंगे। तो देखिए इसको हम हाथ से इस तरह से टच करके देखेंगे, अगर दरदरा दिख रहा है तो आप दोबारा से पीस लीजिए। अगर आपको लग रहा है कि हाँ पूरी बारीक हो चुकी है तो आप दोबारा इसको ग्राइंड मत करिए, इसी तरह से आप इसको पीस लीजिए।
फिर देखिए यहाँ पे हम ले लेंगे एक थाली और एक ये हमने इसको हमारे यहाँ चलनी बोलते हैं तो ये आटा छानने वाली चलनी है। तो इस, इसमें हम डाल करके बेसन को अच्छे से छान लेंगे। इसमें छानने से ये होगा कि जो इसमें टुकड़े होंगे थोड़े बहुत, वो अच्छे से बाहर हो जाएँगे तो इसको हम दोबारा मिक्सर ग्राइंडर में डाल करके अच्छे से ग्राइंड कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह से हम धीरे धीरे इसको छान लेंगे। जैसे हम आटा छानते हैं उसी प्रकार से धीरे धीरे हाथ को चलाते हुए, घुमाते हुए हम इसको छान लेंगे। तो फ्रेंड, इस तरह से अगर आप बेसन बनाने हैं, बनाते हैं तो आप इससे पकौड़ी बना सकते हैं, कढ़ी बना सकते हैं, जो भी आप रेसिपी बेसन के खाना पसंद करते हो, पकौड़े बना सकते हैं, लड्डू बना सकते हैं, चिल्ला बना सकते हैं। तो जो भी फ्रेंड आप खाना पसंद करते हो, जो भी चीज़ इस बेसन से आराम से बन सकता है, कढ़ी भी इस बेसन से आप आराम से बना सकते हैं। तो इस तरह से हम घर में अगर बेसन बनाएँगे तो हमारा बढ़िया सा बेसन, घर का बेसन बनके तैयार हो जाएगा। तो अगर हम बाज़ार से बेसन लाते हैं तो उसमें पता नहीं कौन कौन सी चीज़ों को मिला देते हैं, हमें पता नहीं होता है। अगर इस तरह से हम घर पे बनाते हैं तो हमें खुद पता होता है कि हमने इसमें क्या डाला है और क्या नहीं डाला है, कितने सफाई से हमने इसको बनाया हुआ है। तो फाइनली देखिए हमारा कितना बढ़िया से बेसन बनके तैयार हो गया है। बिल्कुल आटा जितना बारीक हमारा बेसन बनके तैयार हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। तो अब आप लोग देख ही सकते हैं कि कितना बढ़िया बेसन मैंने तैयार करके यहाँ पे रखा हुआ है। तो फ्रेंड, गर्मी के मौसम में आप लोग ज़रूर इस तरह से बना के रख लीजिए, क्योंकि इस तरह से हम बेसन बनाते हैं तो हमारे बहुत यूज़ में आता है बेसन, क्योंकि गर्मी में हम बहुत सारी चीज़ें बना के खाना पसंद करते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।